पूरी करने के बाद अभिनेटा पूलेंड पहुच गए जहां से उन्होंने कुछ तस्वीर अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर सेशर की है लेकिन अमिता बच्चन ने ये नहीं बताया कि वो कहां गए है इसके बाद उन्होंने एक और ट्वीट किया इसके साथ ही उन्होंने कुछ तस्वीरें भी शेर किया जिसमें उन्होंने पूलेंट शेहर की और अपनी कुछ फोटो शेहर कर वहां जाने का कारण बताया है ऐसे में अभिनेता अमिता बच्चन एक बार फिर से सुखियोए में आ गए हैं अभिनेता ये ट्वीट अपने बाबुजी और हिंदी के प्रसिद्ध लेखक और कवी रहें हरिवान अश्राय बच्चन को लेकर किया कि यूरोप में सबसे पुराने चर्चों में से एक चर्च में पोलन में बाबुजी के लिए प्रार्थना बहुत ही भावुक पल उनकी आत्मा को शांती और प्रेम मिलना चाहिए ऐसे सम्मान के लिए बिशप और पूलन के लोगों का धन्यवाद आपको बता दे कि अभिनेता अमिताब बच्चन के पिता और मशूर हिंदी लेखक हरिवन अश्राय बच्चन को बीते दिन पूलन में समानित किया गया है अमिताब ने पोलन एयरपोर्ट से फोटो सार्जा कर लिखा कि ये वो देश है विदेश में जो पूजे बाबुजी को सम्मानित करने जा रहा है एक त्रुक्तर के लिए इससे बड़ी भाग्यशाली बात और कुछ नहीं हो सकती खेर अगर हम अमिताब के काम की बात करें तो उनके पास इस वक्त कई फिल्मे हैं जो आने वाले दिनों में सिनेमा घरों में रिलीज होगी इस लिस्ट में ब्रहमास्त्र, गुलाबो, सिताबो और चिहरे जैसी शामिल है